अधियोगी की यह प्रतिमा तयार हो रही है इसका मकसद आधियोगी फैन क्लब बनाना नहीं है इसका उदेश आध्यात्मिक प्रक्रिया को एक विज्ञान के रूप में वापस लाना है किसी फिलोसफी के रूप में नहीं, विश्वास प्रणाली के रूप में नहीं, धर्म के रूप में बलकि एक विज्ञान के रूप में जिस तरह से एक विज्ञान और तक्नीक है बाहरी खुशाली के लिए, उसी तरह एक विज्ञान और तक्नीक है आंतरिक खुशाली के लिए क्या आधी योगी ऐसे ही दिखते थे? बात वो नहीं है क्या वो आपको अपने अंदर ज्हाकने के लिए प्रेरित करते हैं? बाद बस यही है 112 फुट इसलिए क्योंकि उन्होंने 112 तरीके बताए जिनके जरीए इंसान अपनी परम प्रकृती को पा सकता है ये 112 रास्ते उने 112 चक्रों के कारण है जो भौतिक शरीर में मौझूद है आंतरिक विज्ञान को हर किसी के जीवन का एक हिस्सा बन जाना चाहिए ताकि योग कोई अभ्यास न हो बल्कि आपके जीवन का एक हिस्सा बन जाए इसे दुनिया का हिस्सा बनना होगा क्योंकि इंसानी खोशाली की खोज में हमने इस धर्ती पर हर तरह का पागलपन किया है लेकिन इंसानों का जीवन खोशाल नहीं हुआ है, बाकी बहुत कुछ हो चुका है क्योंकि अगर आप खोशाली चाहते हैं, तो इसकी रा अंदर की ओर है, कोई दूसरा रास्ता नहीं है उत्रे मुझ में आदि होगी